हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक और नई शानदार वीडियो में। आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए dynamic asset allocation funds. इन mutual funds को बैलेंस एडवांटेज mutual fund भी कहा जाता है। ये mutual fund उन लोगों के लिए है जो कि बहुत कम रिस्क लेके mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। ये mutual fund ऐसे mutual fund है जो कि इक्विटी के साथ साथ डेट में भी इन्वेस्ट करते हैं मार्केट के सिनेरियो को देखते हुए। यानी कि जब इनको लगता है कि मार्केट में बहुत ज़्यादा उथल पुथल चल रही तब ये डेट में अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा देते हैं, और जब इनको लगता है कि इक्विटी में बहुत अच्छा खासा पैसा जनरेट हो सकता है तब ये इक्विटी में अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा देते हैं। एक्चुअली में ये mutual fund उन लोगों के लिए है जो कि प्योर डेट में भी पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं और प्योर इक्विटी जितनी भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, दोनों में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो वो लोग इनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस category में सबसे best mutual fund कौन सा है जो कि लो रिस्क लेके एक अच्छी रिटर्न जनरेट कर रहा हो। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो में एंड तक बने रहेगा और चैनल पे पहली बार विजिट करें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Friends, dynamic asset allocation category में जो टोटल डायरेक्ट mutual fund में जो स्कीम काम कर रही है वो सारी हम आपके सामने लेके आए हैं। टोटल 25 स्कीम्स इस category में काम कर रही है। सारे mutual fund हमने आपके सामने रखे हैं। इनकी हम सॉर्टिंग करके बेस्ट dynamic asset allocation या best balance advantage mutual fund हम आपके सामने फाइंड आउट करेंगे। हमने इन स्कीम्स की नेम लिए है, इनकी रेटिंग ली है, अभी क्या रेटिंग चल रही है, expense ratio यानी आप जो कंपनी को पे करने वाले हैं वो लिया है, असेट अंडर मैनेजमेंट, इनके 1 ईयर, 3 ईयर एंड 5 ईयर के जो रिटर्न्स हैं वो यहाँ पे दिखाए हैं। इनके standard deviation, Sharpe ratio, beta and alpha, ये रिस्क मेजर्स भी हमने आपके सामने रखे हैं। फ्रेंड्स, इन्हीं के आधार पे हम इस वीडियो में सॉर्टिंग करेंगे और फिर best dynamic asset allocation mutual fund find out करेंगे। सबसे पहले सॉर्टिंग कर लेते हैं हम बाय अल्फा। अल्फा ये बताता है कि mutual fund अपने बेंचमार्क के कंपैरिजन में कितने रिटर्न जनरेट कर रहा है। अल्फा जितना ज़्यादा होता है उतना ही अच्छा माना जाता है। ऐसे mutual fund जिनका अल्फा नेगेटिव में है, यानी वो अपने बेंचमार्क को भी बीट नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको हम यहाँ पे रेड मार्क कर देते हैं, क्योंकि ऐसे mutual fund में हमारे को इन्वेस्ट नहीं करना है। साथ ही ऐसे mutual fund जिनका अल्फा अभी अवेलेबल नहीं है, यानी उनको मार्केट में आए हुए अभी 3 ईयर नहीं हुए हैं, तो ऐसे mutual fund में इन्वेस्ट करने से भी हमारे को अवॉइड करना चाहिए, तो उनको भी हम यहाँ पे रेड मार्क कर देते हैं। नेक्स्ट सॉर्टिंग कर लेते हैं हम बाय अल्फा कि ऐसे mutual fund जिनका अल्फा 0 टू 1 है उनको हम यहाँ पे ऑरेंज मार्क कर देते हैं, 1 2 3 है उनको हम यहाँ पे येलो यानी मॉडरेट मार्क कर देते हैं, एंड ग्रेटर देन 3 है उनको हम यहाँ पे ग्रीन मार्क कर देते हैं।
नेक्स्ट सॉर्टिंग कर लेते हैं हम बाय बीटा। बीटा ये बताता है कि mutual fund अपने बेंचमार्क के कंपैरिजन में कितनी रिस्क ले रहा है। बीटा जितना कम होता है mutual fund उतना ही अच्छा माना जाता है। तो ऐसे mutual fund जिनका बीटा ग्रेटर देन 0.70 है उनको हम ऑरेंज मार्क करेंगे। 0.66 टू 0.70 है उनको येलो, एंड ऐसे mutual fund जिनका बीटा लेस देन 0.65 है उनको हम यहाँ पे ग्रीन मार्क कर देते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट सॉर्टिंग कर लेते हैं हम by Sharpe ratio. Sharpe ratio ये बताता है कि mutual fund कितने रिस्क एडजस्टेड रिटर्न जनरेट कर रहा है। शार्प रेशियो जितना ज़्यादा होता है उतना अच्छा माना जाता है, और अगर एक से ज़्यादा है तो वो बहुत अच्छा होता है। तो ऐसे mutual fund जिनका शार्प रेशियो अप टू 0.75 है उनको हम ऑरेंज मार्क कर देते हैं। 0.7621 है उनको येलो एंड ग्रेटर देन 1 है उनको ग्रीन मार्क कर देते हैं। नेक्स्ट सॉर्टिंग कर लेते हैं हम by standard deviation. Standard deviation ये बताता है कि mutual fund कितना ज़्यादा वोलेटाइल है। स्टैंडर्ड डेविएशन जितना कम होता है उतना ही अच्छा माना जाता है। तो ऐसे mutual fund जिनका स्टैंडर्ड डेविएशन ग्रेटर देन 14 है उनको हम ऑरेंज मार्क कर देते हैं। 12 टू 14 है उनको येलो एंड लेस देन 12 है उनको ग्रीन मार्क कर देते हैं। नेक्स्ट सॉर्टिंग कर लेते हैं हम बाय 5 ईयर रिटर्न, यानी हमारा mutual fund ऐसा होना चाहिए जो कि लॉन्ग टाइम में अच्छे रिटर्न जनरेट करके दे। तो ऐसे mutual fund जिनके 5 ईयर के रिटर्न ग्रेटर देन 15 है उनको हम ग्रीन मार्क कर देते हैं। 12 टू 15 है उनको येलो एंड लेस देन 12 है उनको हम ऑरेंज मार्क कर देते हैं। फ्रेंड्स अब हमारी सॉर्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। वापस से हम इन mutual fund को बाय अल्फा सॉर्ट कर लेते हैं ताकि हमारे सामने वो mutual fund आ जाते हैं जो कि सबसे बेस्ट है। लेकिन इससे पहले यदि फ्रेंड्स आपने अभी तक अपना Demate अकाउंट नहीं खुलवाया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा लिंक लगा हुआ है, वहां से आप अपना Demate अकाउंट खुलवा सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे ऐसे mutual fund हमारे सामने निकल के आ गए हैं जिनके की रिस्क मेजर्स के साथ 5 ईयर के रिटर्न भी ग्रीन है। तो ऐसा mutual fund जो पहला निकल के आया वो है आपका Edelweiss balanced advantage fund direct plan growth. इसके चारों रिस्क मेजर्स के साथ 5 ईयर के रिटर्न भी ग्रीन है। साथ ही इसका expense ratio देखिए फ्रेंड्स ओनली 0.46% है। इसका असेट अंडर मैनेजमेंट यहाँ पे 6586 करोड़ हो चुका है। दूसरा mutual fund ऐसा देख लेते हैं जो कि सारे रिस्क मेजर्स के साथ 5 ईयर के रिटर्न ग्रीन हो, तो ऐसा कोई mutual fund हमारे सामने निकल के नहीं आया है। दूसरा जो mutual fund निकल के आया है जिसके की रिस्क मेजर्स ग्रीन होने के साथ अल्फा बहुत अच्छा है, वो है आपका baroda dynamic equity fund direct growth. Friends इस mutual fund के अभी 5 ईयर के रिटर्न अवेलेबल नहीं है क्योंकि इसके मार्केट में आए हुए भी 3 ईयर ही हुए हैं।
लेकिन थ्री ईयर तक इसके रिटर्न्स काफ़ी अच्छे हैं, जो कि Edelweiss से भी अच्छे हैं। लेकिन फ्रेंड्स फाइव ईयर के रिटर्न अभी इसके अवेलेबल नहीं है। baroda dynamic equity fund की बात करें तो expense ratio इसका 0.80 परसेंट है, जो कि Edelweiss से ज़्यादा है। असेट अंडर मैनेजमेंट इसका 1580 करोड़ है, क्योंकि ये भी थोड़ा नया फंड है, इसमें लोग धीरे धीरे इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये दो mutual fund इस category में सबसे बेस्ट निकल के आते हैं। अभी आप वीडियो को यहीं स्किप मत कीजिएगा, मैं यहाँ पे आपको आगे rolling return और समझाता हूँ कि down side protection in mutual funds का कैसा है। तो आप थोड़ा सा और आगे चलिएगा फ्रेंड्स। हम यहाँ पे इनके rolling return देखें तो फ्रेंड्स मैंने पहले 2017 से Edelweiss balanced advantage fund के rolling returns ओपन किए हैं। अभी बड़ौदा के थोड़ा बाद में देखेंगे क्योंकि वो फंड थोड़ा सा बाद में आया था। तो फ्रेंड्स देखिए इस mutual fund ने लेस देन जीरो परसेंट की रिटर्न कभी नहीं दिए, साथ ही रिटर्न्स में कंसिस्टेंसी मेंटेन की है। स्टार्टिंग में यहाँ पे 17 टू 20 की रिटर्न देख रहे हैं हम, तो ये mutual fund 11.65 परसेंट की रिटर्न परफॉर्म कर रहा था और करंट में ये दिसंबर 18 टू दिसंबर 21 में 17.89 परसेंट के रिटर्न परफॉर्म कर रहा है, जो कि एक hybrid mutual fund के नाते बहुत अच्छे रिटर्न है। इसका डाउन साइड प्रोटेक्शन देखें तो फ्रेंड्स जब category एवरेज नेगेटिव में 4.04 परसेंट रिटर्न परफॉर्म कर रहा था, तब ये mutual fund आपका पॉजिटिव रिटर्न परफॉर्म कर रहा था, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। थोड़ा और टेबल में समझें तो लेस देन जीरो परसेंट की रिटर्न मैंने आपको बता ही दिया, इसने कभी नहीं दिए हैं। ग्रेटर देन ट्वेंटी परसेंट की रिटर्न ये mutual fund बहुत कम देख के पाते हैं। क्यों? क्योंकि ये रिस्क थोड़ी सी कम लेके चलते हैं। तो 1.12 परसेंट टाइम्स ही इसने ग्रेटर देन ट्वेंटी परसेंट की रिटर्न परफॉर्म किए। हाँ, 15 से 20 परसेंट की रिटर्न इसने काफ़ी बार दिए, 17.91 परसेंट टाइम्स। दूसरा, दोनों ही mutual fund का हम कंपेयर कर लें यहाँ पे तो ट्वेंटी नवंबर 2018 को ये mutual fund आया था आपका baroda dynamic equity fund। तो यहाँ पे जब इनके mutual fund के रिटर्न हम देखें 2018 टू 2021, तो यहाँ पे बड़ौदा वाले के रिटर्न नंबर वन थे, उसके बाद आपके यहाँ पे Edelweiss के रिटर्न थे और करंट टाइम में भी बड़ौदा वाले के रिटर्न ही ऊपर हैं और दूसरे नंबर पे Edelweiss balanced advantage fund के रिटर्न हैं। फ्रेंड्स इन दोनों ही mutual fund ने इस ड्यूरेशन में कभी भी नेगेटिव रिटर्न परफॉर्म नहीं किए हैं और हमेशा बहुत अच्छे रिटर्न परफॉर्म किए हैं, जो कि ग्रेटर देन 15 परसेंट है। 15 से 20 परसेंट के रिटर्न 100 परसेंट टाइम्स दिए हैं और लेस देन जीरो परसेंट के रिटर्न इन्होंने कभी नहीं दिए। फ्रेंड्स ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, न ही किसी mutual fund का प्रचार है। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो वाकई पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा। और अभी तक ना आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं लाता रहता हूं एक से बढ़ के एक mutual fund investment से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियो। फ्रेंड्स आशा करता हूं आपको dynamic asset allocation funds या balance advantage mutual fund select करने में कुछ हेल्प मिली होगी। मिलते हैं किसी और अच्छे धमाकेदार इंफॉर्मेटिव वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।